कितनी तेज बारिश हो रही है अगर ऐसे ही बारिश होती रही तो मैं सबजी बेचने कैसे जाओंगी आशा अपनी जोपड़ी के दर्वाजे पर खड़ी होकर बारिश को देख कर ये सोच रही होती है तब ही उसकी 22 साल की बेटी शाली नी अंदर से आवाज लगाती है डाल कर देती है कुछ तेरबाद बारिश रुख जाती है तो आशा सबजी का ठेला लेकर भाजार जाने लगती है मा अभी तो बारिश बंद हुई है अब कहां जा रही हो बेटी सबजी बेशने जा रही हूँ थोड़े पैसे कमाऊंगी तो राशन की टेंशन नहीं रहेगी और फिर तेरी शादी के लिए भी तो पैसे जोडने है ताकि तेरा रिष्टा अच्छे घर में कर सको ये बात तो आपने अच्छी कही मा मैं नहीं चाहती कि मेरा पती आपकी तरह गरीब हो बलकि मुझे तो कोई अमीर घर चाहिए जहां मुझे हर खुशी मिल सके आशा चुपचाप सबजी बेशने चली चाती है फिर शाम को ठकी हारी आकर खाना बनाती है और बरतन धोकर रसोई की सफाई करती है जबकि उसकी बेटी किसी भी काम को हाथ नहीं लगाती थी ये देख आशा उससे कहती है बेटी घर के काम सीख लो आगे जाकर काम आएंगे मा मैं अमीर घर में शादी करूंगी ताकि वहां नौकर चा करूं और मुझे कोई काम नहीं करना पड़े शालीनी के सपने काफी बड़े थे और उसका ये सपना पूरा भी हुआ जब वो गाउं के जमिनदार की बेटी की शादी में जाती है तो वहां अखिलेश नाम के एक लड़के से तकरा जाती है अखिलेश एक अमीर घराने का लड़का था शालीनी दिखने में काफी खूबसूरत थी इसलिए अखिलेश को उससे पहली नजर में ही प्यार हो गया पार्टी में शालीनी के बारे में जानकारी निकलवा कर वो अखिले दिन ही अपनी मेंगी चमचमाती गाड़ी में अपनी मा रमोला के साथ उसके घर पहुँच गया जहां अखिलेश की मा रमोला आशा को देख कहने लगी अरे आशा तू ये तेरी जोपड़ी है जी मिम साब बात तुमीने जानती हो हाँ ये तो आशा है जिससे मैं सबजी खरीदती हूँ इसका मतलब शालेनी तुम्हारी बेटी है हाँ मिम साब लेकिन आखिर बात क्या है मा जी मैं आपकी बेटी को पसंद करता हूँ और उससे शादी करना चाहता हूँ हाँ आशा इसने जब से तुम्हारी बेटी को देखा है उससे शादी करने की जित पकड़ कर बैठा है वैसे मैं तो इस रिष्टे के खिलाव थी क्योंकि मैं जोपडी में रहने वाली लड़की को अपनी बहु नहीं बनाना चाहती लेकिन अपने एक लोते बेटे की जित के आगे मुझे जुकना ही पड़ा अमीर घर में अपने रिष्टे की बात सुनकर शालीनी बड़ी खुश होती है लेकिन आशा उससे कहती है माफ कीजेगा मिम साब लेकिन आपके बेटे की उम्र थोड़ी जादा लग रही है मा आट-दस साल बड़ी उम्र होने से कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे ये रिष्टा मन्सूर है बिलकुल ठीक कहा बेटी और आशा जब हम इतने बड़े घराने के लोग तुम गरीबों से रिष्टा जोड़ने के लिए तयार है तो फिर तुम्हें भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए ठीक है जैसा आप सबको ठीक लगे आशा अपने एकलोधी बेटी की शादी अमीर घर में कर देती है अमीर घर में आकर शालीनी अब अमीरों वाले तौड तरीके सीख लेती है फिर दोनों हनीमून के लिए गुवा जाते है उधर बिचारी आशा सबजी का ठेला लगा कर अपना गुजर बसर कर रही थी फिर कुछ दिन बाद शालीनी का शादी के बाद पहला बड़े होता है अखिलेश एक बड़ी पार्टी और्गनाईज करता है जिसमें वो अपने दोस्तों को और क्लाइंट्स को भी बुलाता है जन्म दिन में आशा भी अपनी बेटी को बधाई देने के लिए आती है बेटी, मैं तुम्हारे लिए ये गाजर का हलवा बना कर लाई हूँ आशा रोते हुवे घर लोटाती है मेरी बेटी, अब इतनी अमीर हो गई कि अपनी गरीब मा को भूली गई चोटी सी थी जब उसके पिता जी उसे छोड़ कर इस दुनिया से चले गए थे तबसे, तबसे सबजिया बेच कर उसे पाला पोसा और आज मेरी अमीर बेटी मुझे पहचारने से मना कर रही है ये सब सोचकर आशा बड़ी उदास होती है लेकिन फिर वो ये सब भुला कर रोज मर्रा के कामों में लग जाती है और सबजिया बेच कर अपना पेट पालती है उदर अखिलेश कुछ दिनों के लिए मिटिंग के सिलसिले में शेहर से बाहर चला जाता है पीछे से रमोला सीडियों से गिर जाती है और डॉक्टर उसे कम्प्लीट बेड रेस्ट करने की सला देता है ये सुनकर शालीनी को बड़ा जटका लगता है क्योंकि उसकी कामवाली तो पहले ही चुटी पर गई हुई थी और अखिलेश भी बाहर था ची मुझसे तो इस बुढ़िया की देखभाल नहीं होगी इसको नहलाना खिलाना डाइपर बदलना ची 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 ये सब मेरे बसके नहीं इसलिए इन सबसे बचने के लिए वो अपनी सास को अकेला छोड़ कर कुछ दिनों के लिए अपनी मा के घर आ जाती है तू यहां अब क्या लेने आई है ओ फो मा तुम अभी तक गुस्सा ओ वो पार्टी कोई मामूली पार्टी नहीं थी उस पार्टी में कई बड़े बिजनसमैन आये हुए थे जिन्नोंने अखलेश जी को बड़े कॉंट्रेक देने थे इसलिए मुझे वो सब ड्रामा करना पड़ा ये सुनकर आशा देवी को थोड़ी तसल्ली हुई फिर उसने शालिनी से कहा ओ अच्छा लेकिन तुम अच्छानक से यहां सब ठीक तो है ना शालिनी उसे सारी बात बताती है तुझे शरम नहीं आई अपनी सास को इस हालत में अकेला छोड़ कर आ गई खेर मैं ये कैसे भूल सकती हूँ जब जनम देने वाली मा की तु सखी नहीं हुई तो उनकी क्या होगी ये कहकर आशा रमोला के घर चली जाती है जहां वो देखती है कि रमोला बुखार से तप रही है आशा उसके सर पर पट्टियां करती है और उसके लिए खिचड़ी दलिया बनाती है अब कुछ दिन तक वो उसके घर पर ही रुखती है और उसकी खूब देखभाल करती है उसे स्पंच करना उसके डाइपर बदलना सब काम वही करती है हफते भर के अंदर ही रमोला पूरी तरह से ठीक हो जाती है आशा को अपनी सेवा करते देख रमोला भी बहुत खुश होती है अब वो दोनों साथ में बाते करती हैं खाना खाती हैं और अपना हर सुख दुख बाटती हैं अब दोनों सहेली की तरह रहती एक रोज आशा तुमने जो मेरे लिए किया है न वो कोई नहीं कर सकता मेरी बहु ने मुझे अकेला छोड़ दिया लेकिन समधन होकर भी तुमने मेरी कितनी देख भाल की है अब से तुम मेरी समधन नहीं बलकि मेरी सहेली हो फिर अखिलेश घर वापस आता है तो उसे सारी बात पता चल जाती है उदर रमूला के ठीक होते ही शालीनी भी वापस आ जाती है लेकिन अखिलेश शालीनी को खोप सुनाता है निकल जा तु मेरे घर से अब क्या गर ने आई है यहां मेरी मा को ऐसी हालत में छोड़ कर तुम चली गए मुझे तुम जैसी पतनी की कोई जरूरत नहीं है नहीं नहीं मुझे ऐसी सजा मत दो मुझे माफ कर दो अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है मा जी सासुमा आप भी मुझे माफ कर दो शालिनी को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो सबसे माफी मांगती है फिर सब उसे माफ कर देते है लेकिन इन कुछ दिनों में आशा रमोला की अच्छी सहिली बन जाती है और जब आशा अपने घर जाने लगती है तो रमोला उससे कहती है आशा अब तुम कहीं नहीं जाओगी तुम अब यहीं हमारे साथ रहोगी लेकिन भला मैं अपनी समधन के घर कैसे रुख सकती हूँ समधन के घर ना सही अपनी सहेली के घर तो रुख सकती हो ना आज से हम समधन बाद में लेकिन सहेली पहले है और इस तरह एक गरीब समधन अपनी अमीर समधन की सहीली बन जाती है अब वो सब एक ही घर में एक साथ खुशी-खुशी रहने लगती है